मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों, हनुमान जी शिव जी के ही एक अवतार हैं। हनुमान जी को पूजा करने का एक विशेष महत्व है। अगर हनुमान जी के नहीं पे प्रसन्न हो जाएं तो उन्हें फिर किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ते, उनके सारे बिगड़े कार्य बन जाते हैं। जैसे राम जी के बिगड़े कार्य भी हनुमान जी ने त्रेता युग में बनाए थे, उसी तरह जो भी मन से हनुमान जी की पूजा करता है, हनुमान जी को प्रसन्न करता है, हनुमान जी उनकी सारी बाधाएं को दूर कर देते हैं। ऐसा शिव पुराण में भी है कि शिव जी या शिव जी के जो भी अवतार हैं उनकी पूजा करने से सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं। हनुमान जी कलयुग में एकमात्र जिंदा देवता हैं। जब भगवान राम वैकुंठ लौट रहे थे तो उन्होंने हनुमान जी को आदेश दिया था कि कलयुग में भी वो मृत्यु लोक पे ही विराजमान रहें और यहाँ के सारे कार्य देखें। तो हनुमान जी आज भी मृत्यु लोक पे ही हैं। तो आइए हम जानते हैं हनुमान जी को किन टोटकों से प्रसन्न किया जा सकता है, उनकी कृपा ली जा सकती है। मित्रों, अगर आप चाहते हैं आपके घर में सुख समृद्धि आए, पैसे की धन की कोई कमी ना रहे, तो आपको एक कार्य करना होगा। घर में जहाँ भी आपका पूजा स्थल है वहाँ पे हनुमान जी का ध्यान करते हुए सरसों तेल का मिट्टी का दीपक जलाना है आपको, और साथ ही दीपक जला के एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है और फिर सो जाना है। ऐसा अगर नियमित रूप से आप करते हैं तो आपके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं रहेगी, सारी बाधाएं आपकी टल जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि बाधाएं दूर हो जाएं, जितने भी संकट हैं आपके ऊपर, जितने भी विघ्न हैं कार्यों में, वो दूर हो जाएं, तो आपके आपको उसके लिए कार्य करना होगा। आपको नारियल लेना होगा एक, जिसमें कि छिलके लगे हों। छिलके लगे हुए नारियल में मोली, जो कि धागा होता है, कच्चा धागा, वो बांधना होगा उसके ऊपर, और उसके ऊपर चावल चढ़ाने होंगे और भगवान हनुमान जी की पूजा करनी होगी। पूजा के बाद ये नारियल हनुमान जी के पास रखते हैं। जहाँ भी आपका पूजा स्थल है वहाँ पे हनुमान जी होंगे, वहाँ पे हनुमान जी के पास इस नारियल को रख दें। ऐसा करने से आपकी विघ्न बाधाएं जो है वो दूर हो जाएंगी, आपका कार्य सफल होगा। अगर आपके मन में कुछ मनोकामना है वो पूर्ण नहीं हो रही, तो आप क्या करें, पीपल के नीचे जाएं, पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं और दिया जलाने के बाद आपको एक मंत्र का 108 बार जाप करना है। वो मंत्र है ओम रामदूताय नमः। ओम रामदूताय नमः का 108 बार जाप करें, आपकी सारी परेशानियां विघ्न दूर हो जाएंगी और आपके सारे कार्य सफल होंगे। अगर कोई विद्यार्थी है या आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं, आपको उस परीक्षा में सफलता नहीं मिलती है, तो आपको एक कार्य करना होगा। चमेली का तेल ले लें, चमेली के तेल का दीपक हनुमान जी के सामने जलाएं और सिंदूर लाल लंगोट हनुमान जी को अर्पित करें। ऐसा आप नियमित रूप से अगर करते हैं तो आपको परीक्षा में सफलता निश्चित तौर पर प्राप्त होगी। अगर आपकी कोई मनोकामना है तो आप क्या करें, लाल झंडे जो कि हनुमान जी के मंदिर के ऊपर अक्सर आप देखते होंगे, वो झंडे आपको दान देने हैं। हनुमान जी के मंदिर में आपको वो झंडे दान देने हैं, दान कर दें और साथ ही बंदरों को चने खिलाएं। मंगलवार को तो विशेष रूप से खिलाएं और भी दिन भी आप खिला सकते हैं। तो इससे हनुमान जी की कृपा आप पे बनेगी, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। अगर आपके दुश्मन बहुत सारे हैं और आप चाहते हैं कि वो दुश्मन आपके कमज़ोर पड़ जाएं, वो दुश्मन तब जब वो आपको दुश्मन मानते हो अपना, ऐसा नहीं कि आप उनको दुश्मन मानते हैं। अगर वो आपको अपना दुश्मन मानते हैं तो ये टोटका सिद्ध होगा। आप क्या करें, हनुमान जी का फोटो या जो मूर्ति है आपके घर में, मूर्ति या फोटो जो कुछ भी है आपके घर में, उसे इस तरह रखें कि हनुमान जी का मुख जो है वो दक्षिण दिशा की ओर हो। ऐसा करके लगाएं आप। ऐसा करने से हनुमान जी की कृपा ऐसी होगी आप पे कि आपके विरोधी जो हैं, आपके दुश्मन जो हैं, उन पे आपकी विजय होगी। सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए एक और विशेष कारगर टोटका है। आप क्या करें, मंगलवार के दिन पीपल के ग्यारह पत्ते लें, उनको साफ जल से धो लें। इन पत्तों पर चंदन से या कुमकुम से श्री राम लिखें। अब ये पत्ते, ग्यारह पत्ते जो हैं, हनुमान जी को चढ़ा दें। लेकिन ध्यान रहे, ये हनुमान जी को मस्तक पे चढ़ाने हैं, पैरों पे नहीं चढ़ाने हैं या हनुमान जी के आगे समर्पित करना है। इससे सारे दुखों से मुक्ति मिलती है। मनोकामना पूर्ण करने के लिए किसी भी तरह की आपकी मनोकामना है, कुछ भी आप चाहते हैं, मनचाहा वरदान प्राप्त करने के लिए आप क्या करें, हनुमान जी को लाल सिंदूर लगे नारियल, नारियल पर लाल सिंदूर लगा दें और मौली या कलेवा बांध दें उसके ऊपर और हनुमान जी को अर्पित करें। हनुमान जी को लाल सिंदूर बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो अगर ऐसा करते हैं आप तो हनुमान जी की कृपा आप पे बनेगी, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। तो मित्रों, ये एक आप करके देखें, हनुमान जी की कृपा आप पे जरूर निश्चित तौर पे बनेगी और आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी, आपके घर में सुख समृद्धि आएगी। मिलते हैं किसी अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।